नमस्कार वित्रों मैं आज आपको बहुती अच्छा दीटमेंट्स बताने जा रहा हूं जिससे के नावी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी और जिनकी नावी हड़ जाती है उनको बहुत सारे प्रोग्रम्स होती है इनको गैस बनती है वॉस्टिप्रेशन रहता है इनका प्रोग्रम्स का सारी ठीक हो जाती है और मुस्ट ठीक हो जाती है तो आएए मैं इनके चेह कर देन आपी अभी अपने हाथ लाएंगे दोनों यह पीछे वाले कट्स होते हैं सबसे राश्ट वाले जो रिष्ट पर है यह जो कट्स दिखाओ इनको अच्छे यह कट्स को पह इनकी यह राइट साइड में लेफ्ट साइड में हटी हुई है इनकी नाभी यह अटाई में थोड़ता यहां आपको दर्द है यहां यह गैस बनी हुई इनको न और इनकी नाभी इगर लेफ्ट साइड में यहां यहां दर्द है लेफ्ट साइड में गई हुई है तो जिस कारण से इनकी नाभ गैस की प्रॉलम है पेट खीचे के लिए नहीं होता होगा उसके लिए सबसे अच्छा टीकमेंट्स है एक को हम यह दोनों पेरों के अंभुखों को ऐसे आपस में मिलाएंगे और ऐसे पकड़ेंगे इस तरह से और दीरे दीरे करके बिल्कुल दीरे दीरे उठाएंगे ऐसे आराम से बिल्कुल टेजी से निक ठाना और 6 सेकंड के लिए उपर रुखेंगे और दीरे दीरे नीचे लेके जाएंगे फिर द्वारा से वो 6 सेकंड के लिए उपर ले जाके रुखेंगे लीचे ले जाएंगे ऐसे पांच भार करना है इसको कोई भी कर सकता है क्योंकि ये कोई ऐसे करके कोई भी दे सकता है रख स्थीटमेंट्स गाएंगे ये मैंने पांच भर किया इनको उसकी अबार देल्टापोर गोगाएंगे उसके बाद जिस साइड ना भी इनकी हटी हुई है उस साइड पहले उपर से लेके नीचे ऐसे प्रेस करते हो लाएंगे ये बुड़ा सा पॉड़र लगाएंगे ऐसे उपर से सिलिप करके नीचे लाना है इस साइड से भी इधर से भी इधर से भी पेट की प्रॉलम को हम नावी को केंद्र मान के चलते हैं पेट की प्रॉलम है इनको उनकी नावी ठीक नहीं रहती अभी यहां दर्द है अब नहीं है अभी देखो अभी हम देखते हैं इनके हाथ मिला के इनकी नावी ठीक हो गई है अब यह देखो सारे कट्स इनके बरावर है देखा दोस्तों आपने एक ही टीटमेंट में इनकी नावी सेट हो गई है और यह पेट की प्रॉलम्स जो पेट फूलताय गैस बनती है वो सारे प्रॉलम्स ठीक हो जाएंगी तो आप लोग भी कर सकते हैं अपने घर में कर सकते अपने एक किसी घर के आदमी के उपर कर सकते हैं ठीक से और यह इस वीडियो को जादा स्यादा लोगों को सेर करें ताकि लोगों को पता लगके लग सके कि हम अपने आप कैसे घर में ना भी ठीक कर सकते हैं और लाइक करें सब्सक्राइब करें जिससे जादा स्यादा झाल झाल